यहाँ पे डेढ़ आईक्यू गेम प्ले लगाया। डेढ़ आईक्यू गेम प्ले लगा के तीन तीन बंदे पकड़ लिए, लेकिन उसके ठीक बाद, उसके ठीक दस सेकंड बाद मैं गलत सीन कर बैठता हूँ।
And I'm not playing any more games. Either put me on the charts or I'll put you.
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरान न्यू गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। और इस मैच में मैं एक डेढ़ आईक्यू गेम प्ले इस्तेमाल करता हूँ। अब देखो, मेरे को बिल्कुल भी नहीं पता क्यों, लेकिन वो डेढ़ आईक्यू गेम प्ले सौ में से डेढ़ सौ बार पक्का पक्का काम करता है। हर बार देख लिया यार, हर बार वैसे ही करता हूँ और हर बार बंदे ठिल जाते हैं। खैर जो भी हो, वो डेढ़ आईक्यू गेम प्ले आगे जाके होगा, लेकिन फिलहाल यार यहाँ नोवो में आ रखे हैं और लूट के नाम पे गिनी चुनी गन मिल ही चुकी है और हमारे भाई अभी तक लगभग निहत्ते ही घूम रहे हैं। और एक और बंदा निहत्ता यहाँ पे आगे खड़ा है।
भाग रहा है ये तो।
और मेरे को सही में विश्वास नहीं हो पा रहा है कि एक निहत्ते बंदे को मैंने जाने दिया। अब देखो गया वो निहत्ता था, लेकिन आते समय बड़ी बड़ी गन लेके आएगा। खैर पेटी फिर भी बनेगी, पीछा कर रहा हूं पूरी जान से।
बाइक।
अभी तक हमारे भाई निहत्ता और नंगा भग रहे थे और यहां घुसते ही गन लेके निकलते हैं।
पीछे लौंडा गया पीछे से लौंडा
और एक निहत्ते बंदे के चक्कर में यार पूरी की पूरी स्क्वाड दौड़ते हुए आती है। खैर पेटी तो पहले ही बन गई थी और इनकी भी पेटी बन गई। अब देखो यहाँ पे यार हेलमेट के नाम पे मेरे पे अभी भी टोपा बाकी है, लेकिन ये नहीं कि कहीं साइड में लूट लूं, बिल्कुल भी नहीं। यहीं सामने भेरा उसमें एक बंदा बैठा पड़ा था, तो बस उसके बाहर निकलने का इंतजार कर रहा हूं। और पहले तो मैं उसका पीछा करता हूं, फिर ये लोग मेरा पीछा करते हैं। और जहां तक मेरे को पता है ये स्क्वाड उस निहत्ते बंदे की बिल्कुल नहीं है, ये कोई दूसरी टीम आ गई। और इनका एक आखिरी बंदा बाकी है जो कि पूरी चौड़ में ऊपर छलांगे पेल रहा है, तो मैं भी ऊपर चढ़ जाता हूं।
नाइस कंटेनर के अंदर
और ये वाला बंदा अपनी आखिरी दम तक उछल कूद करता रहा। पहले भाई उछलते कूदते दूर से आते हैं, उसके बाद उछलते कूदते ज़मीन पे जाते हैं और अब सीधा लॉबी जाएँगे उछलते कूदते। और यार मेरे टीममेट की बिल्कुल फटके चार हो गई थी तो भाई कंटेनर के अंदर छुप के बैठ रखे थे। खैर यहाँ पे मैं धैड पैड रिवाइव पेलता हूँ और उसके बाद जो भी पेटी पड़ी है लूटना चालू करता हूँ। और वैसे भी यार ये नोवो खाली हो चुका है, गिने चुने ही बंदे आते हैं यार, लूट ही नहीं मिलती आजकल यहाँ पे।
भाई मैं तो और बहुत भाई।
और हमारे भाई के ऐसे दिन आ गए हैं कि बॉटों से भग के भाई को कंटेनर के अंदर छुपना पड़ रहा है। यही होता है यार जब आप लूट के पीछे भगते हो और हील बिल्कुल भी नहीं करते। वैसे हील थी भी नहीं होगी अपने पास। खैर इससे पहले कि आगे जाएँ और और भी पंगे लें, हम धैड़ पेड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्स बेट, जिसकी मदद से आप कई सारे games, cricket, football, volleyball, basketball और भी कई सारे स्पोर्ट्स या फिर ई स्पोर्ट्स पे बेट बुट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा आपके पहले डिपॉजिट में अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। और इसमें जीते हुए पैसे विड्रॉ करना बहुत ही आसान है, बिल्कुल हलवे की तरह, क्योंकि इसमें पेटीएम, पेपाल, गूगल पे, कद्दू पे, न जाने क्या क्या है, सब कुछ है इसमें, तो आप आराम से पैसे विड्रॉ कर सकते हो। तो हाँ यार, अगर आपको इस सब चीज़ का शौक है आप इस ऐप को ट्राई कर सकते हो। इसके लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में। और यही होता है जब आप हद से ज्यादा चौड़ में रस रूस करते हो। ठीक है यार, महँगे कपड़े, लेकिन ओपन से तो मत आओ।
हाँ। राइट में जाइए राइट में जाइए राइट में जाइए। ओके बोलते
अब देखो इधर बाहर से फुट स्टेप आते हैं और मेरी फट जाती है। अब मैं अपने टीममेट को शुरुआत में बोल रहा था कि यार तुम बहुत से डर रहे हो, शर्म करो, डर के कंटेनर के अंदर छुप रहे हो। और यहाँ पे यार मेरे साथ ही वो सीन हो जाते हैं। देखो यहाँ दो टीम लड़ रही थी, उसके बाद दो टीम के लड़ते ही बॉट दबा दबाना चालू करते हैं। मेरे को लगता है यार फुट स्टेप दबा के आ रहे हैं, पक्का बंदा आ रहा होगा, लेकिन ये लोग बॉट होते हैं, फट जाती है लेकिन मेरी। अब देखो मेरे को नहीं समझ आ रहा क्यों, लेकिन pubg के आए हुए सालों हो चुके हैं, सालों हो चुके हैं, उसके बाद भी इन्होंने गेम से बॉट नहीं हटाए। ठीक है यार, दो चार बॉट समझता हूं, लेकिन दबा के दबा के ये लोग बॉट डालते हैं। सही बता रहा हूँ यार, बॉटों की वजह से मानो या ना मानो गेम का असली मजा किरकिरा हो जाता है, परेशान करके रखते हैं बॉट। और जहां तक मेरे को पता है इन लोगों ने pubg पीसी में भी बॉट डाल दिए हैं। क्या दिन आ गए हैं। खैर जो भी हो, अब मैं जा ही रहा हूं अपना डेढ़ आईक्यू गेम प्ले करने।
हाँ गाड़ी
और मैं अपने डेढ़ आईक्यू गेम प्ले के रास्ते में ही था, लेकिन ये गाड़ी दिख जाती है और ये डिरॉप के गने लेके भाग चुके हैं। तो करना क्या था, अंधा पीछा करेंगे और ये लोग यहीं कहीं रुके हैं तो हमको भी यहीं रुकना पड़ेगा।
टैग है।
अब गाड़ी में रोक चुका हूं पूरी चौड़ में, लेकिन बंदे किधर को बैठे पड़े हैं किधर को लेटे पड़े हैं मेरे को कद्दू कुछ नहीं पता। मेरे को बस इतना पता है कि भैया घर के अंदर घुस जाओ, क्योंकि बॉट के अलावा अगर बंदा होगा ना बाहर, वो सीधा पेटी बनाएगा, मौका तक नहीं मिलेगा। खैर मैं अंदर घुसता हूं और दे दबादब गोलाबारी चालू होती है। वो लोग भी फेंकते हैं और मैं भी फेंकता हूं, और मेरा फेंकना ना फेंकना एक समान है। और मैं आगे घरों में नेड पक्का पक्का फेंकता, लेकिन नेड होता ही नहीं है मेरे पे। वैसे बढ़िया ही है यार, कम से कम टाइम तो बचेगा, सीधा घुस के पेटियां बनाएंगे।
क्या है? कूद
और आपने कई बार शादियों में देखा होगा कि यार बंदे नाचना आए या ना आए, जबरदस्ती हाथ पांव मारते रहते हैं। मैं भी वही सीन कर रहा था, मतलब वो बंदा खड़े होके मेरे टीममेट की पेटी बनाना चाहता था, मैं क्या कर रहा हूं जबरदस्ती कूदे जा रहा हूं, उसके बाद लेटना भी है मेरे को। खैर ऐसे लेटते पड़ते किल मिल जाती है, तीनों बंदे ठिल गए। अब जा रहा हूं डेढ़ आईक्यू गेम प्ले के लिए।
हम नीट नॉक कर दिया।
अब यहाँ पे फट चुका है नेट, यानी कि दो या फिर तीन स्क्वाड आपस में लड़ रही है। और यार देखो लड़ाई हो रही है तो ज्यादातर टाइम नब्बे प्रतिशत टाइम यार बंदे छत पे चढ़े होते हैं। तो मैं भी जरा ऊपर जाता हूं देखने की सीन क्या चल रहा है।
और इधर गोलियाँ भी चल रही है, बंदे भी ठिल रहे हैं, लेकिन बंदे हैं किधर वो पता नहीं चल पा रहा है। मतलब भेल किसे रहे हैं ये ऊपर बैठ के। खैर जो भी हो, देखो अगर मैं यहाँ पे सीधा चढ़ता ना तो मेरी सीधा कोई ना कोई सामने से पेटी बनाता। तो यहाँ पे हम स्मोक वगैरह करते हैं। मैं तो नहीं, मैं तो आलसी था, हमारा भाई स्मोक करता है और मैं दे चढ़ जाता हूँ। और देखो कैसे बैठे पड़े हैं ये लोग ऊपर। तो मैं कूदा फांदी करता हूँ फिर से।
मैं यहाँ से आ रहा हूँ।
यहाँ पे डेढ़ आईक्यू गेम प्ले लगाया, डेढ़ आईक्यू गेम प्ले लगा के तीन तीन बंदे पकड़ लिए, लेकिन उसके ठीक बाद, उसके ठीक दस सेकंड बाद मैं गलत सीन कर बैठता हूँ। ऐसे होता है यार, मतलब कुछ ढंग का जाता है, लगता है कि भैया हम ही हैं, हम ही चौड़ में हैं, उसके बाद गलत सीन हो बैठते हैं। और यार यहाँ पे मेरे को रिवाइव होते टाइम बहुत डर लग रहा था, क्योंकि ये जो छोटी खिड़की भी नहीं यार, छज्जा है ना, यहाँ से गोलियां आ जाती है कई बार। खैर रिवाइव वगैरह में हो गया, बंदे ने साइड बैठ के पेल दिया था, लेकिन अब रिवाइव हो चुके हैं तो यार पेटियां लूटते हैं।
सामने ही है कहीं नीचे था वो राइट में। पता नहीं।
अब यहाँ पे मेरा टीममेट दिमाग लगा रहा है कि बंदे किधर थे, किधर होंगे बंदे। मैं क्या कर रहा हूँ, ढीठों की तरह लेटा पड़ा हूँ और दबा के दबा के लूटे जा रहा हूँ। मतलब रफ्तार देख रहे थे आप, किस रफ्तार से गोलियां उठाई, मजा ही टाइप आ गया। और यही होते बंदे।
ओके। आगे भी लौंडे हैं।
और ये वाले भाई मेरे को हलवे में ले लेते हैं, बिल्कुल मजाक में, कोई इज्जत ही नहीं है जिंदगी में। मतलब मैं यहां से देख रहा हूं, गोली भी चला रहा हूं, लेकिन वो बंदा अपनी स्नाइपिंग रोक के तैयार ही नहीं है। मतलब उसको अच्छे से पता था कि यार मैं एक सस्ता स्नाइपर हूं। खैर गलती से हेडशॉट लग ही जाता है। और वो नदी किनारे वाला बंदा किसी को नोक तो जरूर करता है, लेकिन किधर पता नहीं चल पाता। बस इतना पता है कि ठीक सामने घर पे बंदा बैठा पड़ा है।
नीचे है देखो।
और मेरा नेट इतना सस्ता कि पूछो मत यार, अब तो कसम से बता रहा हूं, अब मजाक भी नहीं कर रहा, शर्म आने लगी है। अपने सस्ते नेट देख के यार मन करता है वो जो नदी है ना बगल में जाऊं और तैरते तैरते ठिल जाऊं। मतलब ऐसा नेट फेंका जो घर के अंदर तक नहीं गया, बंदे ठिलना तो बहुत दूर की बात है। और अगर आपको लग रहा है कि यार ये शर्मनाक था तो आप बहुत गलत हो, क्योंकि आपने ये चीज नहीं देखी। देखो जरा।
और और नेट फेंक दिया उसने।
अबे यार। सारे सीन ही तो हो गया। अबे गैस कैन था ब्रो यहाँ पे।
और यार मैं सही बता रहा हूँ, ये जो सीन मैंने की है ना, इस सीन के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है, कोई शब्द नहीं है। मेरे को नहीं लगता यार जिंदगी में इस pubg में, इस गेम में यार मेरे से सस्ता नेड मोली कोई करता होगा। ऐसे तो देखो मेरे ये नेड और जलती बोतल में यार कद्दू कुछ नहीं उखाड़ते, लेकिन जब फटते हैं तो होता क्या है, अपना ही टीममेट हिल जाता है। भाई बहुत ही बढ़िया।
अबे नेट खींच रहा है एक और।
और भाई इस बंदे पे कितने नेट और मौली पड़े हैं, मैं देख रहा हूँ यार जब से मैं आया हूँ ये कुछ ना कुछ फेंके जा रहा है। भाई कुछ और भी उठा लो यार, नेट मौली की जगह गोलियाँ उठा लो। मतलब सही है यार, उसका महँगा होगा इसलिए भाई ने भर भर के रखा है अपने बैग में। खैर जो भी सीन हो, आग भी लग जाती है मेरे तो यार हीलिंग पेलता हूँ और यार अब आगे जाना ही पड़ेगा, थक चुका हूँ मैं यहाँ बैठ के।
ये भाग गया भाग गया।
और आखिरकार जाके इस बंदे की पेटी बन पाती है। यार डेढ़ आईक्यू करके जो पेला था ना, उससे हजार गुना ज्यादा चैन इस बंदे की पेटी बनाने में आया। मतलब मैं देख रहा हूँ यार, घर पे बैठा हूँ, बंदे के नेट खत्म ही नहीं हो रहे और उसके चक्कर में मेरे नेट और सस्ते हो रहे हैं। और हाँ ये बहाना था यार, मतलब उसने तो क्या ही किया, मेरे नेट पहले से ही सस्ते थे। खैर यहाँ आगे से कोई एम टू फोर भी पटका रहा था और मेरे ख्याल से ये इसी के टीममेट थे, तो इसे पकड़ने के लिए मैं भी आगे आता हूँ।
हाँ है है, है।
और यहाँ पे पता है मैं क्या कर रहा होता हूँ, जैसे मैंने पहला बंदा नॉक किया, मैं अपने टीममेट से नेट की भीख मांग रहा होता हूँ। हाँ इतना सारा गलत सीन करने के बाद, अपने टीममेट को ही ठिलाने के बाद नेट मांग रहा होता हूँ। शर्म नाम की कोई चीज नहीं है।
चल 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 चलना पड़ेगा।
और देखो ज्यादा किल करने के लिए यार जिंदगी में बस यही करना होता है, इधर से उधर भगो, गलत नेट करो, फिर से इधर से उधर भगो, तब तक जब तक गेम खत्म ना हो जाए या फिर तीस किल ना मिल जाए। यार देखो तीस किल मिल जाए तो मस्त कैंप लगा के बैठो, पेटी नहीं बननी चाहिए। खैर वहां पे मैं पेलता हूँ तीन बंदों को, सोचता हूँ कि यार आराम से बैठ के लूटूंगा, लेकिन उतने में ही आगे लड़ाइयां भिड़ जाती हैं, पेटी तक बन गई किसी की। अब देखो ये जगह बिल्कुल ओपन है और चौड़ चौड़ में मैं गाड़ी तक लेके नहीं आता, न जाने वहां से भगते भगते यहां कब पहुंच गया, कोई होश हवास नहीं है।
अब यहाँ पे मैं रुका होता हूँ क्योंकि भगने से यार कुछ भी हो सकता है, मैं उनके भगने का पहले इंतजार करता हूँ। और मेरे सामने से ही एक बंदा उस पीले घर के आसपास गया था, तो मैं भी बस यहाँ पे रुक के इंतजार कर रहा हूँ कि वो बंदा भगे और मैं उसकी पकड़ के पेटी बनाऊं। अब देखो मैं आपको सच्चाई बताता हूँ, यहाँ पे मेरे को वॉइस ओवर बंद करनी चाहिए थी, लेकिन सीन क्या है यार, देखो पिछली बहुत सारी वीडियो 20 मिनट की है, अगर ये नहीं होगी ना अजीब सा लगे यार, 20 के बीच में 19 अटपटा सा लगता है।
ओ कहाँ चिपका दिया मेरे। क्या यार इतना है भाई राइट में है यार नीचे ऊपर।
और यहाँ पे हमारे भाई बन रखे होते हैं जहरीले सांप, और सांप बनने की सजा मिल चुकी है, बिल्कुल पेटी बना दी। अब यहाँ पे अगर मेरी स्नाइपिंग थोड़ी सी, ज्यादा भी नहीं बोल रहा हूँ, थोड़ी सी महंगी होती यार, वो बंदा ठिल चुका होता, उसके सर पे हेलमेट तक नहीं है जहां तक मेरे को पता है। लेकिन मैं स्कोप खोलता हूं और शॉट मिस हो जाता है। अब यार सांप का चक्कर मौत से टक्कर खेलना पड़ेगा, हम भी ठिल सकते हैं।
आगे
और सांप गया कद्दू लेने, मेरे को उस बंदे को देखना होगा जिसे पहले नॉक किया था, ग्रोजा से भगते हुए पकड़ा था जिसको।
नहीं मिलेगा उसे लेफ़्ट
और लो भाई इधर पे नेड आना चालू हो जाते हैं, मतलब भाई को लेटना है और लेट के नेड भी करना है। अब सीन क्या होता है यार, जोन धोखा दे जाता है हमेशा की तरह, कोई नहीं बात नहीं है, लेकिन कुछ अलग होता है इसमें। जोन मेरे साथ साथ उस बंदे को भी धोखा देता है जहां तक मेरे को पता है। तो मैं बनाता हूं दबा के स्मोक, मतलब अभी थोड़ा स्नाइपिंग करने की कोशिश करता हूं, फिर बनाता हूं। और मेरे को लगता है यार ये जो सामने सांप बना है ना, ये भी एक महंगे नेड वाला है। भाई ने तीन तीन चार चार नेड रखे अपने पे। खैर हील हुल मैं दबा के पेलता हूं और टाइम आ गया है अब आगे जाने का। जो भी होगा यार देखा जाएगा, क्या ही कर सकते हैं। और यार स्मोक में एडजस्ट उडजस्ट करना पड़ेगा, एडजस्ट तो खैर क्या ही होता है, वो भी भगते हुए आएगा और मैं भी भगते हुए जाऊंगा, स्मोक में लड़ेंगे दोनों।
नाइस
और यहाँ पे मैं इस बंदे की बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इज्जत करता हूँ, क्योंकि ये बंदा उठ के लड़ाई करने को आया, नहीं तो ज़्यादातर सांप क्या करते हैं, लेटे पड़े रहेंगे। कुछ सांप इतने खतरनाक होते हैं कि वो जो रोड पड़ी है ना, वो सीमेंट की रोड जो है बीच में, वहां पे भी रेंगते हुए आएंगे, उठने का बिल्कुल मन नहीं। लेकिन इस बंदे पे हेलमेट तक नहीं होता, उसके बावजूद भाई लड़ाई लेने के लिए बराबर आते हैं। और इस बंदे के साथ भी मैं वही शादी वाले सीन करता हूँ। पहले छलांग लगाया और उसके बाद ज़बरदस्ती लेट गया ज़मीन पे और पेटी बन जाती है और चिकन चुकन हो ही जाता है। तो बस भाई लोग यार, आज के वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते वो डेढ़ आईक्यू गेम प्ले के लिए यार लाइक ठोकना मत भूलना। मतलब देखो, आप ट्राई करके पक्का पक्का देखना उसे। देखो, जितने भी बार मैंने इस्तेमाल किया है ना, लगभग हर बार मेरे को एक बार भी याद ही नहीं आ रहा जिस बार मेरी पेटी बन गई वहाँ से चढ़ते हुए। हर बार काम करता है। न जाने क्यों यार ऊपर छत पे जो बंदे बैठे थे उन्हें भी पता होगा कि यहाँ दरवाजे से आ सकते हैं, फिर भी कोई चेक नहीं करता। खैर जो भी हो, आज के वीडियो में इतने ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे ही गलत सीन वाले गेम प्ले, डेढ़ आईक्यू, सस्ते नेट और सस्ती कमेंट्री के लिए। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।